असलाम लेकिम वर्ट उमीद करते हैं आप लोग खेरियत से होंगे आज हम आपके साथ एक नई रेसिपी शेयर करेंगे रेसिपी शेयर करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वेल आइकन के बटन को प्रेस कर दें ताके हमारी नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहें और हम आपके साथ नई रेसिपी से शेयर करते रहें तो चलते हम अपनी रेसिपी के तरफ हम आपको चिकन स्टीम बनाना से खाएंगे एक डिफरेंट और यूनिक तरीके से यह ऐसी रेसिपी है कि हर कोई अपने घर में असानी से तियार कर सकता है यहाँ पर हमारे पस टूकेजी चिकन है इसको मैंने अच्छी तरह से दो के रख लिया था और अब हम इसको सिर्का लगाने लग गया है तो सबसे पहले हम यह चिकन बाउल में डालेंगे एक बाउल अपने चिकन को मसाला लगाएंगे तो यहाँ पर हमारे पास है काली मिर्च काली मिर्च हम एड़ करेंगे दो चाय के चमच काली मिर्च और यह है जीरा दो चाय के चमच जीरा यह एड़ करेंगे उसके बाद सौंफ दो चाय के चमच सौंफ एड़ करेंगे और उसके बाद हम अध्रक और हडी मिर्च की पेस्ट एड करेंगे उसके बाद दादर मिर्च एड करेंगे हम यहां पर गरम मसाला एड करेंगे दो चाए के चमच और सब कुछ अपने दो चाए के चमचे में ही लेना है अब हम लेंगे दो चाहे के चमच आजवाइन एड कर थेंगे बीच में और अब सबस लाइची दो चाहे के चमच पीसीवी को और अब यहां पे हम ने लिमु का रस ले लिया डोक लेजंदे को हाइपने काट्ग कर रस निकालना है और यहां यहां पर हमने यह देहीं है चार च्वह गच चमच बूय देख नंधि हम यह निरтоящ का यहीं हें पर और यहां पर ब्राइब आप zwischen दो शेयर करने से दोइख वर में यहां पर अपर उसके बाद फूट कलर एड़ करेंगे एड़ कर दे आदा चाय का चमच अब नमक बाकी राएगे नमक भी आड़ कर देते हैं यहां पर अब हमने नमक एड़ कर दिया अब हम इसको अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे अब आपने चिकन को इस तरह मिक्स करना है कि मसाला इसके अंदर चला जाए और अच्छी तरह मिक्स करने के बाद हम इसको दो घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे हमें दो गेंटे हो गए हैं चिकन को मसाला लगा के फिज में रखे हुए अब हम इसे स्टीम करेंगे स्टीम करने के लिए यहां पे हमने कराई लिया अब हम इसमें चिकन एक एक करके रखेंगे तो यहां पर मैंने चिकन के पीस क्राई में रख दी है अब हम इसको स्टीम करने के लिए रख देंगे स्टीम हम 15 मिन्ट के लिए करेंगे पहले इसको और यहां पर हम हलकी सी आँठ पे इसको रख देंगे तो अब 15 mm के बाद देख फंद्रा मिंट गुज़र चुकिया अब हम इसकी साइड चेंज करके एसको फिर से 15 mm के लिए पकने के लिए डग देंगे यहां पे हम इसकी साइड चेंज कर रहे हैं स्टीम को 15 mm पुरे हो चुके हैं चिकन को बून लेंगे और बीच में बटर एड कर देंगे, यह हमने बटर एड कर दिया, अब चिकन को अच्छी तरह बून के तो डिश आउट करके हम आपसे शेर करते हैं यह हमारा चिकन स्ट्रीम रेड़ी है अब आप भी इसे घर में ट्राइ करें और हमें दीजिया इजाज़त नेक्स्ट वीडियो के साथ मुलाकात होगी अलाहाफिस